Hello Friends, Welcome to Billionpreet आज की वीडियो के अंदर मैं आपको पता हूँगा ऐसे कौन से important factors होते हैं जिनको आपको check करना होता है जब आप किसी की franchise लेने जा रहे हो देखो, इंडिया के अंदर 85% जो franchises है न वो scam है, fraud है, आपके साथ gambling करी जाती है होता क्या को बिजनस चालो करता है, अब उसको expansion करना है तो वो क्या करेगा, एक franchise model तयार करेगा, trademark ले लेगा, market बेचना चालो कर देगा अपनी franchise उनका मकसद है न, franchise से पैसा कमाना नहीं होता है, कि हमारी franchise profitable होगी, scale करेगी, तब हमारा पैसा बनेगा उनका मकसद है कि one time royalty fee ली, 5,10,000 अब franchise को छोड़ दिया, चल गई तो बहुत अच्सी बात है, नहीं चल पाई तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको इनी चीजों का ध्यान रखना है आज मैं आपको factors देने वाला हूँ, जिनसे आप check कर सकती हो, कहते हैं एक relationship के अंदर कुछ tips होती है, tricks होती है, hacks होती है, जिनसे प्यार सच्चा है या नहीं है, मालूम पड़ता है, save with franchisee business के अंदर, ये points देने वाला हूँ, इसको note down कर लेना, अगर आप franchisee ले रहे हो, लेन आप से नहीं लेंगे, समझ जाना fraud है, पूछो क्यों, पूछो क्यों, देखो, अगर कोई आप से one time पैसा ले रहा है और lifetime आप से एक रुपे नहीं कमा रहे है, तो उसका मकसद से उस one time पैसा लेने में, future में कुछ भी नहीं है, इसी इसका ध्यान दगना, जब जब आप से one time में इंट्रस रे, उसके अब तो training support नहीं देंगे, दूसरी चीज, agreement, agreement को ध्यान से पढ़ो, training के points क्या है, obligations क्या है, और इसके लिए आप एक corporate lawyer को hair कर सकते हो, देखिए, आपने एक बार agreement sign करा, उसके बाद कुछ नहीं हो सकता, चाहा कि भी कोई lawyer आपकी मदद नहीं कर सक हमारा एक channel है, Sony's Vision Legal करती है, यहाँ पर हम agreement drafting के उपर, franchise agreement के उपर, कैसे review करना है, कैसे पढ़ना है, कैसे draft करना है, सारी information free में है, हमने इस channel के उपर upload कर रही है, इस channel को आप जाके check out कर सकते हो, link आपको description में मिल जाएगा, अब तीसरी चीज, जिसका आपको ध्यान रखना है Track the brand, brand को track करो भाया, जैसे आप अपनी girlfriend को track करते हो, boyfriend को track करते हो, यह trends को track करते हो, mobile के अंदर, वैसे आप franchise को track करो, देखो यह कितनी चल रही है, कैसे चल रही है, कितना footfall आ रहा है, performance क्या है, customer review क्या है, at least, कोई भी brand लेने से पहले न, 3-6 मिने, उस brand को बहुत अच्छे स Track करो, उसके running cost क्या है, working capital कितनी requirement है, इस सारी चीज़ आपको track करनी पड़ेगी, चौती चीज़, market requirement, देखिए, brand को आपने track कर लिया, सब कुछ कर लिया, अब market के requirement है भी है, अगर आप किसी गाओं के अंदर, Puma का, showroom दाल दो के चलेगा, नहीं चलेगा, आपको city में दाल देखो, customer rotation देखो, brand का training support देखो, demand देखो, growth opportunities देखो, इन सारे चीज़ों का analysis करो, अगर आपको करना नहीं आ रहा है, आपको लग रहा है कि आपने इतने सारे businesses नहीं कर रहे है, experience नहीं है, तो आप इस number पर call करके, हम से one-on-one consulting ले सकते हो, connect हो सकते हो, हमारी जो consultants से, experts से, आपको मदद करेंगे, right franchisee choose करने के अंदर, और हमारी website, billion breed के उपर, इस समय, 400 plus brands listed है, जिनको जाके आप checkout कर सकते हो, franchisee section के अंदर, आप देखिए, इंडिया के अंदर आपको franchisee ले रहे हो, और कोई आपको कह रहा है, इस मेना 10 lakh दालती, तीन महीने बाद, आपको 50 lakh का फाय मुनाफ़ा किता एक X cream के उपर, वो बहुत ज़रूरी है, calculation, गनीत के उपर work करो, तभी आप अच्छी franchisee को choose कर पाऊगे, और देखो, किसी भी franchisee business को, अगर एक साल से कम operations के अंदर हुआ है, तो उसको मत लेना, क्यों? उनको खुद को ही नहीं पता, ना manuals होंगे, ना SOP हो होंगे, ना process होंगे, तो आपको क्या guide करेंगे? इसलिए, आप पहले brands के existing models को, SOP को, process को, उनके खुद के कित्ते outlet से, उसको देखो, और आप लोग income tax की website पर जाके, GST की website पर जाके, उनके turnovers को भी check कर सकते हो, और देखो, last के अंदर है, ब्रैंड के IPR के audit कर आओ, क्यों? फ्रेंचाइजी लेते क्यों? आज McDonald's, Domino's, Pizza Hut, क्यों फ्रेंचाइजी बाट पा रहें? इनकी IPR strong है, आप brand को किसी इसका पैसा दे रहो? IPR का दे रहो ना, अगर आपको किसी brand का IPR audit करवाना है, तो आप हमें इस number पे call कर सकते हैं, हम आपको check करके बताएंगे कि इनके किते trademarks registered है, किते process registered है, क्या SOP process, manuals, IPRs, proper, इन्होंने follow करें या नहीं करें, यह बहुत ज़रूर है, क्योंकि एक बार आपने franchise ही ले ले ली, पैसा transfer कर दिया, लेटर ओन, नुकसान सिफ आपका होगा, इसका ध्यान लगना और किसी का नहीं होगा, अगर आपको मेरे से connect होना ह पूछने, तो LinkedIn पर मेरे को message कर सकते हूं, इस platform पर मैं active रहता हूं, यह फिर Instagram पर आप मुझे follow कर सकते हैं and DM कर सकते हैं, Instagram के उपल भी मैं काफी active रहता हूं, वहां भी मैं काफी सारा content and information पोश्च करता हूं, so friends, आपने इस video को यहां तक देखा, हम लोग वता पर हैं support दिया उसके लिए धन्यवाद